साल का अंतिम Surya Grahan दिलाएगा अपार धन खुलेंगे। इन छह राशि वालों के किस्मत के द्वारा धन संपदा बढ़ेगी बेशुमार। क्या आपकी राशि भी इनमें शामिल है? क्या आप भी मालामाल बनने वाले हैं? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। कमेंट बॉक्स में जय सूर्यदेव अवश्य लिखें। दोस्तों, साल का अंतिम Surya Grahan 2 अक्टूबर दिन बुधवार को लगने वाला है। दिवाली के आसपास के समय में पड़ने के कारण इसे दुर्लभ और खास माना जा रहा है। ज्योतिष शास्त्र में Surya Grahan को विशेष महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि Surya Grahan का असर सभी राशियों पर पड़ता है। साधारण शब्दों में कहें तो कभी-कभी सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है, जिसकी वजह से सूर्य की रोशनी रुक जाती है और धरती पर कुछ समय के लिए साया फैल जाता है। इसी खगोलीय घटना को Surya Grahan कहते हैं। Surya Grahan अमावस्या के दिन ही घटित होता है, लेकिन वैदिक ज्योतिष के अनुसार Surya Grahan का असर पृथ्वी के सभी जीव जंतुओं पर पड़ता है। इस घटना को नकारात्मक प्रभाव देने वाली अवधि माना गया है। इस दौरान कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित होता है। दोस्तों, इस Surya Grahan को देश के अधिकांश हिस्सों में देखा जा सकेगा। ये ग्रहण 2 October 2024 को लगेगा, जो पितृपक्ष का अंतिम दिन है। आश्विन मास की अमावस्या को लगने वाला यह Surya Grahan कुल 6 घंटे 4 मिनट की अवधि की है। इसे भारत के अलावा यूरोप, अफ्रीका महाद्वीप का उत्तर पूर्वी भाग, एशिया का दक्षिण पश्चिमी भाग और अटलांटिक में भी देखा जा सकेगा। Surya Grahan लगने से 12 घंटे पहले सूतक काल आरंभ हो जाता है और ग्रहण खत्म होने के बाद ही समाप्त हो जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूतक काल में कोई भी शुभ या मंगल कार्य नहीं किया जाता। ग्रहण काल से पहले बने भोजन में हमेशा तुलसी के पत्ते डाल दें। इस दौरान तुलसी के पौधे को छूना भी मना होता है। सूतक काल के दौरान भोजन बनाने और खाने दोनों से ही परहेज करना चाहिए। खास तौर पर गर्भवती महिलाओं को इस दौरान कई सावधानियां बरतनी चाहिए, क्योंकि इसका असर गर्भ में पल रहे बच्चे पर भी पड़ता है। ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिला घर से बाहर ना निकले और ना ही सुई, कैंची, चाकू आदि का उपयोग करें। धार्मिक दृष्टिकोण से सूतक काल के दौरान देवी देवताओं की मूर्तियों को स्पर्श करना बेहद अशुभ माना जाता है। इस दौरान मलमूत्र विसर्जन यानी शोध जाने की भी मनाही होती है, इसलिए इस अवधि के दौरान इन कार्यों को करने से बचें। साथ ही इस समय दांतों की सफाई और बालों में कंघी करने से भी बचें।
Surya Grahan के समय इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम आदित्य विद्महे दिवाकराय धीमहि तनु सूर्य प्रचोदयाल। ग्रहण समाप्त हो जाने के तुरंत बाद घर को शुद्ध जरूर करें। घर के मुख्य द्वार और घर के कोने कोने पर गंगा जल का छिड़काव करें। ग्रहण के बाद स्नान करें और पूजा स्थल की सफाई के साथ साथ देवी देवताओं की मूर्तियों का गंगा जल से शुद्धिकरण करें। इसके अलावा ईश्वर की आराधना, ध्यान और व्यायाम करते हुए दान पुण्य करें। पूजा में सूर्यदेव की आराधना जरूर करें। अंत में ग्रहण काल की समाप्ति पर केवल ताजा भोजन ही बनाएं। दिवाली पूजा पर इस ग्रहण का कोई प्रभाव नहीं होगा, लेकिन साल का ये अंतिम Surya Grahan कुछ राशियों के लिए मुश्किलें पैदा कर सकता है। इसका प्रभाव मौसम सहित राजनीति पर भी दिखेगा। इस Surya Grahan का सभी बारह राशियों पर प्रभाव पड़ेगा, तो ग्रहण के दौरान कुछ राशि के जातकों को विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है और कुछ राशियों के जातक धन दौलत पाकर मालामाल बनने वाले हैं। इस Surya Grahan का शुभ प्रभाव कुल छह राशि के जातकों को देखने को मिलेगा। ग्रह सौख्यमान, सम्मान, पद, प्रतिष्ठा में वृद्धि के साथ ही अपार धन लाभ इन्हें संभव है। इनमें से कोई लखपति तो कोई करोड़पति बनना तय है। जानते हैं उन राशियों के बारे में, लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक धर्म कथाएं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा। दोस्तों, सबसे पहली खुशकिस्मत राशि है मेष राशि। 2 October को साल का आखिरी Surya Grahan लगेगा और यह ग्रहण मेष राशि वालों के लिए बेहद ही शुभकारी साबित होने वाला है। इस दौरान इन जातकों को मान सम्मान और प्रतिष्ठा मिलेंगे, साथ ही अपार धन प्राप्ति के भी योग हैं। आपको इस समय में आकस्मिक धन मिलने की संभावना है। पैतृक संपत्ति मिल सकती है या कहीं पहले निवेश किया है उसका लाभ अब मिल सकता है या लॉटरी भी लग सकती है, बोनस मिल सकता है। कहीं ना कहीं से धन मिलना तय है। कितना वो आपके कर्म तय करेंगे। कहीं रुके अटके पैसे वापस मिल सकते हैं, रुके हुए कार्य बन सकते हैं। आसपास के काल में परिवार के किसी सदस्य की शादी तय हो सकती है। घर का माहौल भी खुशनुमा रहेगा। धार्मिक अनुष्ठान के कार्य होंगे। बच्चों के प्रति आप ज्यादा संवेदनशील होंगे तो यह Surya Grahan आपके लिए अर्थपूर्ण तरीके से लाभकारी साबित होगा। इस दरमियां सूर्यदेव की उपासना अवश्य करें। दोस्तों, दूसरी भाग्यशाली राशि है कुंभ राशि। Surya Grahan कुंभ राशि के लिए भी शुभकारी साबित होगा। इन जातकों के जीवन में सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। इस समय में परिवार में नई खुशी आ सकती है, जिससे सभी का मन आनंदित रहेगा। आपके जीवन में यात्रा का योग बन रहा है। परिवारजनों की ओर से आपको भरपूर साथ मिलेगा, जो आपके काम में सहायक सिद्ध होगा।
अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो इस समय काम का बोझ कम होगा, जिससे आप अपना समय अन्य कार्यों में दे पाएंगे। इस काल में आप अपना व्यापार या कुछ नया काम शुरू करने का विचार भी कर सकते हैं। अगर आप व्यापारी हैं तो आपके लिए यह पूरा महीना ही उत्तम रहेगा और ग्रहण का समय उस पर चार चांद लगा देगा, क्योंकि इस समय में आप अच्छा खासा धन अर्जित कर सकते हैं। व्यापार में अचानक तेजी देखने को मिलेंगे। आसानी से जबरदस्त धन का आगमन होगा। आप मालामाल बन जाएंगे। सहकर्मियों का साथ आपकी उन्नति में सहायक होगा। किसी समस्या को अपने हावी ना होने दें तथा उसका डट कर सामना करें। वक्त आपका है दोस्तों। अगली खुश नसीब राशि है कन्या राशि। कन्या वालों के लिए यह सूर्य ग्रहण अति उल्लाभ लेकर आ रहा है। व्यापार में लाभ मिलेगा। जिन्होंने भूमि या शेयर में पैसा लगा रखा है उन्हें भी इस समय लाभ मिलने की संभावना है। इसलिए अपने चारों ओर ध्यान बनाए रखें, मौके आते जाएंगे, पकड़ने से चूके नहीं। उचित समय पर लिया उचित निर्णय आपको बड़ा धनवान बना सकता है। नौकरी से किसी कारण मोह भंग हो सकता है, लेकिन जल्दबाजी में नौकरी ना छोड़ें। ग्रहण की तरह ही ये स्थिति होगी। धैर्य रखें, कुछ समय में परेशानियां दूर हो जाएंगी। किसी भी निर्णय को लेने से पहले उस पर अच्छे से सोच ले, जल्दबाजी ना करें। किसी रिश्तेदार की ओर से कोई शुभ समाचार मिल सकता है, जिससे परिवार में खुशी का माहौल होगा। किसी पारिवारिक दोस्त का घर में आगमन हो सकता है। दोस्तों, अगली खुशकिस्मत राशि है मकर राशि। मकर वालों के लिए यह ग्रहण का समय कई मायनों में खुशियों के आगाज का समय है। आप शनि की साढ़े साथी से परेशान चल रहे थे, लेकिन अब शनि आपकी राशि में वक्री से मार्गी हो जाने वाले हैं। अब तक के सारे शुभ कामों के शुभ फल अब मिलते जाने वाले हैं। आपने झेली हुई परेशानियां, कष्ट सबका अंत होने का समय आ रहा है। आपको व्यापार के क्षेत्र में आकस्मिक धन मिलने के संकेत है, इसलिए अपना ध्यान उस ओर बनाए रखें। किसी भी अवसर को हाथ से ना जाने दें, पहले कभी नहीं मिला। इतना धन आपको मिल सकता है, सब चमत्कारी रूप से होता जाएगा। आप खुशी से फूले नहीं समाएंगे, लेकिन साथ ही सावधान रहने की भी आवश्यकता है। बाजार में आपको लेकर नकारात्मक छवि बन सकती है। आपके शत्रु आपका नुकसान करने का प्रयास कर सकते हैं, परंतु अपने स्वभाव को मित्रतापूर्ण रखें। कटु वचन कहने से बचें। कला के क्षेत्र में काम कर रहे लोगों को किसी के द्वारा उचित मार्गदर्शन मिल सकता है, जिससे भविष्य उज्जवल बनने की संभावना है। नौकरी कर रहे लोगों को अपने लिए नए अवसर प्राप्त होंगे, लेकिन अनदेखी करने पर आपके हाथ से निकल भी सकते हैं। संतान का व्यवहार परेशानी की वजह बन सकता है। बाकी परिवार में सब कुछ ठीक रहेगा। आपको अपने ननिहाल पक्ष से कोई शुभ समाचार मिल सकता है। बस क्रोध पर नियंत्रण रखें।
वाणी पर संयम रखें। मानसिक शांति भी मिल सकती है। अगली भाग्यशाली राशि है मीन राशि। मीन वाले इस सूर्य ग्रहण का मिलाजुला लाभ पा सकते हैं। मान सम्मान, वाद, प्रतिष्ठा में थोड़ी बहुत हानि हो सकती है, परंतु धन के मामले में आपका भाग्य जोरों पर है। आप अपने क्षेत्र में कामयाबी के नए झंडे गाड़ेंगे, अभूतपूर्व धन की प्राप्ति होगी। आपके पुराने निवेश से भी आपको लाभ मिलने के संकेत है। राजनीति के क्षेत्रों से जुड़े लोगों को अपने लिए नए अवसर मिल सकते हैं। व्यापार में आपके नए समझौते होंगे, लेकिन कोई भी धन संबंधी निर्णय लेने से पहले बड़ों से विचार विमर्श अवश्य कर ले। नौकरी कर रहे लोगों को ऑफिस की राजनीति से दूरी बनाकर रखना होगा, अन्यथा ये आपके लिए हानिकारक सिद्ध होगा। अगली भाग्यशाली राशि है सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों को आर्थिक दृष्टि से यह समय बेहद अनुकूल है। आमदनी में जबरदस्त वृद्धि होगी, लेकिन साथ ही खर्चों में भी बढ़ोतरी होने की संभावना है। खर्चों पर नियंत्रण रखने में कामयाब हुए तो धन संचय भी होगा और धन अपार धन को खींचेगा। धन वालों की श्रेणी में आ जाओगे। अगर आप व्यापार के क्षेत्र में हैं तो आप अपने व्यापार को विस्तार देने के उद्देश्य से खर्च कर सकते हैं, जिससे मानसिक तनाव बढ़ सकता है। ऐसे में कोई भी बड़ा खर्च करने से पहले उस पर अपने परिवार के सदस्यों के साथ विचार विमर्श अवश्य कर लें। नौकरी कर रहे लोगों को इस काल में अपने सहकर्मियों का भरपूर साथ मिलेगा, जो हंसी खुशी, कार्यपूर्ति और आनंददायी अनुभव दिलाएगा। आसपास के समय में पदोन्नति या वेतन वृद्धि संभव है, तो धन आगमन किसी न किसी रूप में होने ही वाला है। बस अपने पांव जमीन पर ही रखें, मन को काबू में रखें, खुश में रहकर धन संचय करें, आपको करोड़पति बनते देर नहीं लगेंगी। तो दोस्तों, इन छह राशियों का भाग्य इस सूर्य ग्रहण के साथ चमकने वाला है। जीवन पर लगा ग्रहण दूर होने वाला है। इस ग्रहण के दौरान कुछ राशि के जातकों को विशेष सावधानियां बरतने की जरूरत है। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य तुला राशि में है, इसलिए इस राशि पर ग्रहण का सबसे अधिक प्रभाव पड़ेगा। आपको आर्थिक नुकसान सहना पड़ सकता है। सेहत को लेकर कुछ परेशानी हो सकती है। खासकर हृदय रोग से बाधित तुला जातकों को विशेष सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। वृश्चिक राशि वालों के लिए यह सूर्य ग्रहण धन और रिश्तों के मामले में नुकसान का कारण बन सकता है। आमदनी में कमी आ सकती है, धन की हानि हो सकती है, परिवार में तनाव उत्पन्न हो सकता है। वाणी पर संयम रखने की आवश्यकता है। मिथुन राशि के लिए भी ये सूर्य ग्रहण शुभ नहीं है। आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। निर्णय सोच समझकर ही ले। भाग्य आपके साथ नहीं है। अनाप शनाप खर्चों से बचें। वृषभ राशि के जातकों के लिए ये सूर्य ग्रहण परेशानी का कारण बन सकता है। सेहत संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। सूर्य ग्रहण के प्रतिकूल प्रभाव का असर कम करने के लिए कुछ उपाय आपके लिए बेहद लाभकारी साबित होंगे।
Surya Grahan के तुरंत बाद सूर्य से संबंधित दान जैसे कि गेहूं, गुड़, मसूर की दाल, तांबा आदि का दान करना आपके लिए शुभ रहेगा। इसके अलावा आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर ले। अपने गुरु मंत्र का जाप करना सबके लिए लाभकारी रहेगा। आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले।